दोस्तों, आज के इस क्लास में हम memory एलोकेशन के बारे में बातें करेंगे। सो C programming language में जो Data Types होते हैं मुख्यतः फंडामेंटल Data Types, तो उसके लिए कितना memory स्पेस रिजर्व किया जाता है उसके बारे में डिटेल में हम डिस्कशन करेंगे अभी। तो हम कैरेक्टर, इंटीजर और लॉन्ग डेटा टाइप के लिए जो साइज रिक्वायरमेंट होता है उसको समझेंगे। उसी तरह से जो पॉइंटर्स होते हैं C Language में, सो पॉइंटर्स 32-bit सिस्टम पे भी होते हैं, 64 सिस्टम पे भी होते हैं, तो उसको भी समझने का कोशिश करेंगे। उसके बाद हम लोग वॉइड और वॉइड पॉइंटर के बारे में जानेंगे और एक टेस्ट लिया जाएगा जिसमें जितने सारे डेटा टाइप हैं या पॉइंटर्स हैं उसका जो memory एलोकेट होता है वो कितना होता है, तो उसके लिए हम एक सीरीज़ ऑफ टेस्ट अभी देंगे। और ये जानने की कोशिश करेंगे कि जो memory एलोकेट करते हैं उसको हमें जानना क्यों ज़रूरी है, क्यों हम उसको जानना चाहेंगे, हमको उससे क्या बेनिफिट मिलेगा, तो वो भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और फिर एक स्पेशल रिक्वायरमेंट है लॉन्ग लॉन्ग डेटा टाइप, ठीक है। तो 32-bit सिस्टम में एक रिक्वायरमेंट आया था, ज़रूरत आई थी लॉन्ग लॉन्ग डेटा टाइप की, तो उसके बारे में समझेंगे और एक छोटा सा डेमो भी लेंगे। फ्लोट और डबल डेटा टाइप के बारे में भी जानेंगे कि उसको कितना memory चाहिए होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला टेस्ट से। तो पहला टेस्ट आपके सामने ये रहा। What is the size of the memory allocated by the compiler? तो कंपाइलर कितना memory एलोकेट करेगा कैरेक्टर, इंटीजर और लॉन्ग डेटा टाइप के लिए। तो आपके पास ये चार चॉइसेस हैं, आप चाहें तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं, उसके बाद उसको फिर से चालू कीजिएगा। So option A, B, C, D, आपके पास है कैरेक्टर, इंटीजर और लॉन्ग डेटा टाइप। तो इसका जो आंसर होगा हमने क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, ठीक है। सो आपको ये ध्यान में रखना है कि जो कैरेक्टर, इंटीजर और लॉन्ग होते हैं तो वो उसमें से जो डेटा टाइप होते हैं कुछ वो आर्किटेक्चर पर निर्भर करते हैं। अगर वो 16-bit प्लेटफॉर्म है, 32-bit प्लेटफॉर्म है, 64-bit प्लेटफॉर्म है, तो आंसर्स वेरी कर जाते हैं, है ना। तो आपको इसमें से कोई भी आंसर सही नहीं लगेगा, तो इसीलिए हमने क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है। तो ये खाली टेस्टिंग करना था ये जानने के लिए कि हमारा करंट में नॉलेज कितना है, क्या हम इसको आंसर आसानी से कर पाते हैं कि नहीं। अब आप दूसरा देखते हैं, दूसरा टेस्ट है वो पहले क्वेश्चन के जैसा ही है, लेकिन हमने क्या किया है कि 32-bit प्लेटफॉर्म लिख दिया है क्वेश्चन में। तो जो कंपाइलर है वो कितना memory एलोकेट करेगा पॉइंटर के लिए, कैरेक्टर पॉइंटर के लिए, इंटीजर पॉइंटर के लिए, लॉन्ग पॉइंटर के लिए 32-bit प्लेटफॉर्म में। तो यहाँ पे हमने पॉइंटर स्पेसिफाई किया हुआ है, ठीक है। तो आपके लिए अब चार चॉइस दे रहे हैं, आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और फिर रिज्यूम कर सकते हैं। तो पॉइंटर है यहाँ पर, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा, हाँ, मेरे ख्याल से आप में से कई लोगों को मालूम होगा, इसका आंसर बेसिकली सी होगा, 4 bytes. क्यों होगा और कैसे होगा उसके बारे में मैं डिटेल में आपको बताऊंगा जब इसको डिस्क्राइब करूंगा। तो और तीसरा क्वेश्चन, अगर आप प्रोग्राम को 64 बिट प्लेटफॉर्म में रन करते हैं तो जो कंपाइलर है वो पॉइंटर्स के लिए कितना मेमोरी एलोकेट करेगा, कैरेक्टर पॉइंटर के लिए, इंटीजर पॉइंटर के लिए, लॉन्ग पॉइंटर के लिए। सो अगेन फिर आपके पास चॉइसेस हैं, character pointer, integer pointer, long pointer, A B C D. तो ये भी शायद तक आपने सही गैस किया होगा, इसका आंसर आपको यहाँ दिखाई देगा, वो होगा डी, क्योंकि ये 64 बिट प्लेटफॉर्म है तो उसमें आठ bytes, eight bytes memory reserve किया जाता है पॉइंटर्स के लिए। इसके बारे में भी थोड़ा आपको मैं बताऊंगा। अगला वाला सवाल, अगर आपके पास एक वॉइड डेटा टाइप है और वॉइड पॉइंटर है, जो कंपाइलर होगा वो कितना मेमोरी उस वेरिएबल के लिए स्टोर करेगा, है ना। तो हमें ये जानना है कि वॉइड डेटा टाइप है और वॉइड पॉइंटर है। वॉइड के लिए जीरो, पॉइंटर के लिए चार, जीरो आठ एक चार एक आठ। तो इसमें थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो सकता है, तो आपको सोचना है कि क्या सही में कंपाइलर इसके लिए एलोकेट करेगा। तो इसका आंसर भी क्वेश्चन मार्क हो गया, क्योंकि हमने प्लेटफॉर्म लिखा नहीं है, 32 बिट है कि 64 बिट है, तो पॉइंटर का साइज चेंज हो सकता है, है ना। तो हमें ये जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो आगे बढ़ते हैं और जानने की कोशिश करते हैं नया क्वेश्चन। अगर आपके पास 64 बिट प्लेटफॉर्म है तो उस प्लेटफॉर्म में ये जो सी प्रोग्राम है उसका क्या आउटपुट हो सकता है। साइज ऑफ सी, ये जो कैरेक्टर सी लिखा है, साइज ऑफ कैरेक्टर, ठीक है। तो पहला चीज़ ये है कि आप इस कोड को कंपाइल करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या साइज हो सकता है। मैंने एक चीज़ को हटाया है, वो है hash include S T D I O dot H, तो उसकी आप चिंता मत कीजिएगा, थोड़ा वार्निंग आ सकता है किसी किसी सिस्टम में, और किसी सिस्टम में नहीं आएगा तो भी चलेगा। तो उसको छोड़ करके अगर आप इस कोड को देखते हैं तो आपके पास इसमें से एक सही आंसर होगा। तो सही आंसर आपने अगर गेस कर लिया है तो वो सी होगा, क्योंकि जब भी आप साइज ऑफ लिखते हैं तो उसमें या तो आप वेरिएबल का नाम डाल सकते हैं या फिर डेटा टाइप का नाम डाल सकते हैं, दोनों ही जायज़ होता है, तो दोनों ही सही होता है, तो आंसर सी हो गया। ठीक है, कुछ लोग बोल सकते हैं कि सर इसमें हमने हैश इंक्लूड नहीं लिखा है, तो उसके लिए कोई बात नहीं, क्योंकि अगर वो नहीं लिखा है तो कंपाइलेशन वार्निंग आ सकता है किसी किसी कंपाइलर में, लेकिन एरर जनरली नहीं आता है। ठीक है, अगला वाला सवाल, 64 बिट सिस्टम है हमारे पास, उसमें ये जो सी प्रोग्राम है, सी कोड है, उसका क्या आउटपुट हो सकता है। तो एक कैरेक्टर पॉइंटर बनाया है हमने सीपी, तो साइज़ ऑफ़ स्टार सीपी और साइज़ ऑफ़ कैरेक्टर पॉइंटर हमने ऐसा लिखा है। स्टार सीपी लिखा है, कैरेक्टर पॉइंटर लिखा है, ठीक है? तो ध्यान से पढ़ के आप इसका उत्तर दीजिएगा। Size of C P eight comma eight, size of C P one comma eight, eight comma one, compile time और रन टाइम एरर। तो इसको आप जब ध्यान से देखेंगे तो आपको समझना पड़ेगा कि इसका क्या आंसर हो सकता है। इसका मैं आपको डिटेल में एक प्रोग्राम लिख करके भी आपको समझाऊँगा कि क्या आंसर होना चाहिए। तो size of star C P है, है ना, और साइज ऑफ कैरेक्टर पॉइंटर है यहाँ पर। तो साइज ऑफ स्टार सीपी और कैरेक्टर पॉइंटर के लिए ये वाला आंसर होगा, है ना। तो आज जब इसको रन करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा बी। ये जो मैं कोड लिख रहा हूँ इसको आप वीडियो को पॉज करके टाइप करके रन भी कर सकते हैं अपने सिस्टम में, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ये ज़रूरी होता है। कई बार क्या होता है कि हम लोग देख लेते हैं लेकिन इसको टाइप नहीं करते, टाइप करना अच्छी बात होती है। अब ये वाला कोड देखिए, साइज ऑफ वी, तो ये 64 बिट प्लेटफॉर्म हो गया और पॉइंटर हो गया और वी हो गया, है ना। सो यहाँ पे वॉइड वी है और स्टार वी पी है, तो वी पी एक पॉइंटर हो गया और वी एक वॉइड हो गया, ये पॉइंटर टू वॉइड हो गया, है ना। तो इसको अब हमको ये देखना है कि इसका क्या उत्तर हो सकता है। One comma eight, zero comma eight, compilation error, run time error, है ना। तो जब इस कोड को देखते हैं तो वो मैंने हैश इंक्लूड के बारे में बताया था, वार्निंग आ सकता है लेकिन प्रोग्राम रन करता है, ठीक है। तो वार्निंग हमने कहीं लिखा ही नहीं है, तो इसमें से कोई एक उत्तर होगा। जब आप इसको थोड़ा डिटेल में देखेंगे तो आपको लगेगा कि यहाँ पे कुछ मिस्टेक हुआ है, ठीक है। तो एक्चुअली इसका आंसर होना चाहिए कंपाइल टाइम एरर या कंपाइलेशन एरर, ठीक है। तो इसको भी मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि क्यों कंपाइलेशन एरर आ रहा है, ठीक है, और उसको कैसे करेक्ट किया जा सकता है। तो ये जो सात सवाल मैंने आपसे पूछे थे वो इसलिए पूछे हैं कि बहुत सारे जो स्टूडेंट्स होते हैं, विद्यार्थी लोग, वो बहुत तेज़ी से C Language को पढ़ लेते हैं, लेकिन जब उसको थोड़ा डिटेल में समझने की कोशिश होती है तो उनको मतलब डाउट रहता है मन में। तो ये जब आप कोडिंग को आप करेंगे या इस टेस्ट केस को देंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपका क्या नॉलेज क्लियर है और क्या चीज़ में डाउट है। ये जो सारे प्रोग्राम मैं आपको बताया हूँ साथों, इसको मैं कोड करूँगा, मैं मैं कोड करके उसको रन करूँगा और समझाऊंगा कि ऐसा आंसर क्यों आ रहा है इसका, ठीक है। सो इसका उद्देश्य ये है कि हमें ये जानना है कि हमें कितना नॉलेज है। लेकिन एक फंडामेंटल सवाल, सबसे बड़ा सवाल ये है कि हम तो सी प्रोग्रामर हैं। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर मैं तो सी प्रोग्रामर हूँ, मेरे को ये सब क्यों जानना है, हम तो अपना प्रोग्रामिंग कर लेते हैं। आपकी बात सही है, आप प्रोग्रामिंग कर लेते हो, लेकिन सी प्रोग्रामर क्या है, वो बहुत हार्डवेयर के साथ बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ है। अगर आप सिस्टम प्रोग्रामिंग करते हैं, आप कर्नल प्रोग्रामिंग करते हैं, एम्बेडेड प्रोग्रामिंग करते हैं, डिवाइस ड्राइवर प्रोग्रामिंग करते हैं, रियल टाइम प्रोग्रामिंग करते हैं, तो ये सब प्रोग्रामिंग क्या होता है ना, ये सब प्रोग्रामिंग में जब लैंग्वेज इंटरेक्ट करता है हार्डवेयर से या मेमोरी से, तो आपको उसका पूरा डिटेल में डिटेल में आपको पूरा उसका जानकारी होना चाहिए, क्योंकि जब आप सिस्टम को रन करेंगे, जैसे आपने तो प्रोग्राम लिख लिया, आप प्रोग्राम लिखते हैं और जब उसको रन करते हैं प्रोग्राम को, तो कई बार क्या होता है कि वो काम नहीं करता है, लेकिन जब आप टेस्ट करेंगे उसको तो वो काम कर रहा है। जब उसको आप कस्टमर प्लेस में डाल देंगे उस प्रोग्राम को या कोड को तो काम नहीं करेगा। कई बार वो काम करेगा, कुछ कुछ समय काम नहीं करेगा। तो उस समय क्या होता है कि हमको डिबग करना रहता है। जब हम डिबग करते हैं कोड को तो एक समस्या ये आती है कि अब जो कोड तो डिबग कर लिया, कर लेंगे हम लोग, तो उसके लिए हमको क्या कोर डंप मिलेगा या कुछ कर्नल क्रैश एनालिसिस के लिए कर्नल का क्रैश मिलेगा या मेमोरी का फाइल मिलेगा, मेमोरी डंप बोलते हैं, ठीक है, core dump, crash file, memory dump. तो ये सब चीज़ें हमको इसलिए दिया जाता है क्योंकि जब वो कस्टमर के प्लेस में जो इश्यू हुआ है वो हम हमारे लैब में, हमारे सिस्टम में, हमारे कंपनी में उसको फिर से हम रिप्रोड्यूस कर सके, फिर से उसको मतलब हम लोग सिमुलेट करके रन करके उसको फिर से पैदा कर सके, ताकि हम उसको टेस्ट करेंगे और देखेंगे क्या इश्यू है। तो ये सब में क्या होता है कि हम डिबग डिबगर का भी यूज़ करते हैं या फिर एडिशनली और कोड जोड़ते हैं, लॉट बहुत सारा प्रिंटर जोड़ते हैं, डिबगर यूज़ करते हैं, है ना। तो जब भी ये इश्यूज आते हैं तो आपको मेमोरी का डंप दे दिया जाता है, आपको उसका एनालिसिस करना है। तो जब मेमोरी के डंप को एनालिसिस करेंगे तो आपको तो मेमोरी मालूम होनी चाहिए ना, कितना मेमोरी एलोकेट हुआ है। मान लीजिए कुछ ईथरनेट का ड्राइवर है या ईथरनेट का पैकेट है या नेटवर्किंग पैकेट है, उसके संबंधित कुछ क्रैश हो गया, आपको कोर मिल गया, पूरा स्ट्रक्चर आपको मिलेगा नेटवर्किंग का, ethernet struct, TCP struct, structures, उसमें बहुत सारे मेंबर्स होंगे, फील्ड्स होंगे, और बहुत सारे फील्ड में खाली वो इंटीजर टाइप होगा या कैरेक्टर टाइप होगा, है ना, या जो आप जो भी फंडामेंटल डेटा टाइप देखते हैं या यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप, तो उसको समझना, उसको रन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है हम लोगों के लिए, ठीक है। उस समय आपको जो मेमोरी की बात कर रहा हूँ मैं इतने समय से, वो बहुत फंडामेंटल रिक्वायरमेंट है। सो अगर आप गुड प्रोग्रामर और गुड ट्रबल शूटिंग करना अच्छे से करना चाहते हैं तो आपको ये रियली में समझना पड़ेगा, ठीक है। सो आइए हम लोग इस बारे में थोड़ा और बात करते हैं कि मेमोरी एलोकेशन जो कर्नल हो, जो जो कंपाइलर होता है वो किस तरह से करता है, उसका क्या लेंथ होता है। मैंने ऑलरेडी आपका टेस्ट ले लिया है, आप बहुत सारा चीज़ समझ भी गए हैं, ठीक है। तो मेमोरी जनरली क्या होता है, कैरेक्टर के लिए वन बाइट एलोकेट किया जाता है, शॉर्ट के लिए टू बाइट एलोकेट करते हैं, इंटीजर के लिए फोर बाइट एलोकेट करते हैं और लॉन्ग के लिए एट बाइट अगर वो 64 बिट सिस्टम है, ठीक है। अगर वो 32 बिट सिस्टम है तो लॉन्ग के लिए भी फोर बाइट होता है, फ्लोट फ्लोट के लिए भी फोर बाइट्स एलोकेट करते हैं और डबल के लिए एट बाइट्स, आठ बाइट करते हैं, ठीक है। और वॉइड का मतलब ही वॉइड होता है डेटा टाइप, अगर कोई डेटा टाइप वॉइड है, वॉइड मतलब जीरो, तो उसके लिए कुछ एलोकेट नहीं होता है।
ठीक है, वॉइड आप एक्चुअली कंपाइल भी नहीं कर पाएंगे कोड को। सो वॉइड को हम रन करके देखते हैं, आपको एग्जांपल दिया है मैंने, तो जनरली कुछ भी एलोकेट नहीं होता क्योंकि कंपाइल ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो लेकिन कंपाइलर कभी-कभी कुछ स्पेस उसके लिए जस्ट प्रिंटफ के नाम से, साइज ऑफ के नाम से उसको डिस्प्ले करता है, लेकिन कुछ एलोकेट नहीं होता है। तो जो memory एलोकेशन देखिएगा, 1 बाइट, 2 बाइट, 4 bytes, 4 बाइट हो गया, 4 या 8 आर्किटेक्चर पर है, ये 4, ये 8 और ये 0, ठीक है। तो इसका मैं आपको एग्जांपल दूंगा, सारे जो स-, जो 7 टेस्ट केस थे उसको हम लोग रन भी करेंगे। तो फिर दूसरा होता है कि साइंड Data Types हम बोलते हैं प्रोग्रामिंग में, तो इंटीजर साइंड है या अनसाइंड है, कैरेक्टर साइंड है या अनसाइंड है। तो देखिए साइंड और अनसाइंड जो डेटा टाइप होते हैं उसमें memory तो सेम एलोकेट होगा। अगर 1 बाइट होना है तो 1 बाइट ही होगा, चाहे वो साइंड हो चाहे अनसाइंड हो। अगर 4 बाइट होना है तो वो 4 बाइट ही होगा, जैसे इंटीजर हुआ है ना। Memory एलोकेट हो गया, लेकिन उसके अंदर जो बिट्स होते हैं, जैसे 8 बिट होते हैं कैरेक्टर में, टोटल 8 होते हैं, ठीक है। तो उसमें जो मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट होता है वो साइन को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर वो साइंड डेटा टाइप है तो मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट साइन को रिप्रेजेंट करेगा, अगर वो अनसाइंड है तो वो आपको डेटा के रूप में रिप्रेजेंट करेगा, अगर वो अनसाइंड डेटा टाइप है। तो इस पर्टिकुलर जो इस क्लास को मैं पढ़ा रहा हूँ इसमें खाली आपको ध्यान देना है कि जो memory है वो कितना बाइट एलोकेट होता है। तो 4 अगर इंटीजर है तो 4 होगा वो, चाहे वो साइंड हो चाहे अनसाइंड हो। कैरेक्टर है वो भी 4 होगा, चाहे वो भी एक ही बाइट होगा, चाहे वो साइंड हो या अनसाइंड हो। और मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसमें आपको ये देखना है, जिसमें आपको ये जानकारी होगी कि वो जो साइंड और अनसाइंड होता है किस तरह से रिप्रेजेंट होता है। तो उस वीडियो का नाम होगा bits and bytes. Memory allocation रहेगा लेकिन बिट्स एंड bytes में रहेगा, तो उसमें फोकस बिट्स और bytes में रहेगा। इस क्लास में फोकस है खाली कितना बाइट एलोकेट हो रहा है, ठीक है। तो एक और होता है लॉन्ग लॉन्ग डेटा टाइप, तो जिसके बारे में आपको मैं डेफिनेटली बताऊंगा कि वो क्यों है और क्यों आया है, ठीक है। तो अब देखिए, अब आपको टोटल बाइट एलोकेशन जो है, तो ये जो स्लाइड है आपको दिखाई देगा कैरेक्टर के लिए मैंने ये सब बिट्स में लिखा हुआ है, ठीक है। तो बिट्स है और इसका रेंज ऑफ वैल्यूज़ है। तो रेंज ऑफ वैल्यूज़ में जाने की दरकार नहीं है, खाली कितना memory बाइट एलोकेट होता है। कैरेक्टर के लिए बिट 8 बिट मतलब 1 बाइट, इंटीजर के लिए मैंने बता दिया 4 bytes, शॉर्ट के लिए शॉर्ट हमेशा 2 होता है तो 2 bytes, और लॉन्ग के लिए 4 bytes. चाहे वो साइंड हो चाहे अनसाइंड हो, स्पेस वही रहता है। और अगर आप लॉन्ग लॉन्ग की तरफ जाना चाहेंगे, जो अभी मैंने इंट्रोड्यूस नहीं किया है, वो 8 बाइट होता है। Long long generally 32 bit system के लिए डिज़ाइन किया गया था। अगर 64-bit system है तो लॉन्ग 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 के बराबर ही होता है, तो वो 8 bytes होता है, 64 बिट्स 8 bytes. फ्लोट का मैंने बता दिया, फ्लोट होता है 4 bytes और डबल होता है एट bytes ठीक है? तो ये तो आपको समझ में आ रहा है कि memory कितना रिक्वायर्ड होता है, memory एलोकेशन, ठीक है? तो अब क्या करेंगे, एक एग्जाम्पल को लेंगे जो सातों टेस्ट केसेस है और उसको हम लोग प्रूफ करने की कोशिश करेंगे क्या क्या वैल्यू आ रहा है, क्यों आ रहा है। तो थोड़ा डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। ये तो हमने थ्योरी में पढ़ लिया, टेस्ट में पढ़ लिया, लेकिन एक्चुअल जब कोडिंग करते हैं तभी हमें पता चलता है कि टाइप कैसे करते हैं, कोड कैसे करते हैं, यूज़ कैसे करते हैं, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग और एक लैब में जाएंगे, फिर मैं आपको दो दो लैब डिटेल बताऊंगा, एक बताऊंगा ये फंडामेंटल टाइप्स है और एक लॉन्ग लॉन्ग के बारे में। तो चलिए हम लोग एक प्रोग्राम लिखेंगे जिसमें ये सारा डेटा जो आपको दिखाई दे रहा है उसमें सारा data integer pointer to an integer, long pointer to a long, long long pointer to a long long, character, void, float, double और उनके पॉइंटर्स, ये सारों के लिए कितना सारा memory एलोकेट करता है कंपाइलर। इसका हम प्रोग्राम लिखेंगे जिससे हमारे सातों टेस्ट केस ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएंगे। उसके बाद कंपाइलर जो है साइज ऑफ, अगर हमने लिख दिया साइज ऑफ हंड्रेड तो कितना उसका क्या रिटर्न वैल्यू होगा, कंपाइलर कितना डेटा देगा हमको, कितना स्पेस देगा। साइज ऑफ एफ एफ, जो एफ है हमने आठ बार लिखा है, size of F F, F हमने दस बार लिखा है, सो क्या क्या उसका सेम आंसर होगा कि अलग आंसर होगा। तो ये सारा चीज़ें हम लोग एक लैब में जा कर के अभी उसको स्टडी करते हैं, ठीक है। तो चलिए लैब एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं और सारा डिटेल हमें पता चल जाएगा। तो पहला जो लैब एक्सरसाइज का हम देख रहे हैं वो है डेटा के ऊपर। तो मैंने ऑलरेडी कोड किया हुआ है, तो हम क्या करेंगे इस प्रोग्राम, पहले मैं आपको ये प्रोग्राम दिखा देता हूँ, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी कोड किया हुआ है, कोड किया हुआ है मतलब कि ऑलरेडी जो रिक्वायरमेंट था हमारा राइट अ C प्रोग्राम है ना, 32-bit सिस्टम है और 64-bit सिस्टम है। सो पहला चीज़ ये रहेगा कि ये जो सिस्टम है वो कौन सा सिस्टम है। ये सिस्टम है जो मेरा है इसको बोलते हैं यूनेम माइनस एम। तो इसको मैं डालूंगा तो ये लाइनक्स का कमांड है यूनेम माइनस एम, जो हमको मशीन बता देगा। तो बोलेगा ये एक्स एटी सिक्स सिस्टम है, इंटेल हार्डवेयर है और 64-bit है, तो ये 64-bit सिस्टम है। मेरे पास एक और सिस्टम है जिसको हम 32-bit सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। तो उसको मैं डालूंगा यूनेम माइनस एम, तो एक और सिस्टम है, इसको आई सिक्स एटी सिक्स हार्डवेयर बोल रहे हैं, आ, लेकिन ये जो सिस्टम है ये 32-bit सिस्टम है, ठीक है। तो यूनेम माइनस अगर ए करता हूँ तो ये बहुत सारे डिटेल देगा आपको, तो ये लोगों को कंफ्यूज कर देता है। लेकिन ये जो सिस्टम है ये एक 32-bit सिस्टम है, 32-bit प्लेटफॉर्म, ठीक है। तो पहले हम रन करेंगे इसको 64-bit सिस्टम में, फिर देखेंगे कि हाँ क्या हम इसको रन कर सकते हैं दूसरे सिस्टम में, ठीक है। तो हमारा कोड था, ये असाइनमेंट था हमारा और हमने इसको ऑलरेडी कोड किया हुआ है। तो देखिए जो असाइनमेंट मैंने लिखा है पीपीटी स्लाइड में सेम चीज़ है, कैरेक्टर सी एक वेरिएबल है जो कैरेक्टर टाइप है और सीपी एक पॉइंटर है, पॉइंटर टू अ कैरेक्टर है। एस हो गया शॉर्ट और एसपी हो गया पॉइंटर, शॉर्ट पॉइंटर, आई हो गया इंटीजर और आईपी हो गया इंटीजर पॉइंटर, एल का लॉन्ग और ये एलपी लॉन्ग पॉइंटर, ये long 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 pointer, float, double, void को मैंने अभी कमेंट कर रखा है कुछ समय के लिए, बाद में इसको अनकमेंट करेंगे, ठीक है। और ये वाइड पॉइंटर जो कि मैंने कमेंट नहीं किया है।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला वाला जो सबसे छोटा वाला है, जो पहला वाला था, ये प्रिंटफ है, ठीक है। ये प्रिंटफ मैंने आपको पहले असाइनमेंट टेस्ट में पूछा था कि साइज ऑफ जो कैरेक्टर है और साइज ऑफ सी है, सी या कैरेक्टर, क्या ये सेम है या डिफरेंट है। कुछ लोगों को इसका नॉलेज होगा, अच्छी बात है, नॉलेज तो होना चाहिए। अगर नॉलेज है तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम इसको अब हम कंपाइल करेंगे और रन करेंगे तो हमारा ये कोड दिख रहा है। तो पहला वाला है साइज ऑफ कैर और साइज ऑफ सी, ठीक है। तो scanf data one dot C output आ गया size of C equal to one comma one. तो ये हमारा सॉल्व हो गया। सिमिलरली अब दूसरा क्या है, पॉइंटर है ये, है ना। तो हमने पॉइंटर के बारे में भी पूछा था आपसे, तो पॉइंटर के बारे में पूछा था तो वो भी बिल्कुल बताएंगे। तो ये तो साइज ऑफ हमारा ये हो गया कैरेक्टर, ठीक है। फिर हम दूसरा बोलते हैं size of fundamental data type होता है। साइज ऑफ ये आपको इंटीजर, लॉन्ग, फ्लोट, डबल और ये शॉर्ट है ना, तो ये सारे आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये मैं अनकमेंट हटाते जा रहा हूँ। इंटीजर हो गया, ये लॉन्ग हो गया, ये फ्लोट हो गया और ये डबल हो गया, ठीक है। तो ये जितने सारे आपको दिखा रहा हूँ इसलिए दिखा रहा हूँ कि इसको हम पहले सॉल्व करते हैं, उसके बाद बाकी में जाएंगे, ठीक है। तो ये क्या है, जितने सारे हैं आप, आप रिप्रेजेंटेशन में या तो वेरिएबल का नाम डाल सकते हैं, सी जैसे डाला था हमने, या वेरिएबल का डेटा टाइप डाल सकते हैं जो कि कैरेक्टर है। तो दोनों में ही साइज ऑफ वर्क करता है, हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इंटीजर भी डाला, इंटीजर लॉन्ग डेटा टाइप भी डाल दिया और उसका वेरिएबल भी डाल दिया, तो ये, ये वर्क करना चाहिए, तो दोनों ही वर्क करेगा। ये हमारा 64-bit प्लेटफॉर्म है, उस प्लेटफॉर्म में इसको आप कंपाइल कर रहे हैं तो आप देखिएगा कि सी हुआ कैरेक्टर हुआ, ये शॉर्ट हुआ, दो हुआ उसका आंसर, ये इंटीजर है चार हुआ उसका answer, total number of bytes. और लॉन्ग का 64-bit प्लेटफॉर्म है तो 8 रहेगा, फ्लोट का 4 रहेगा और आ, ये जो है डबल है, डबल का भी आपका डबल का 8 रहेगा और फ्लोट का 4 रहेगा। सो, हमारा जो नॉलेज है ये सही हो रहा है कि जो फंडामेंटल Data Types है कितना memory कंपाइलर उसके लिए एलोकेट करता है। अब आती है पॉइंटर की बारी। पॉइंटर में क्या है कि आप ध्यान से देखिएगा, इसमें थोड़ा वेरिएशन था, मैंने एक आपको असाइनमेंट में क्वेश्चन पूछा था इसके बारे में, ठीक है। तो ये थोड़ा आपको ध्यान से देखना पड़ेगा। तो पहले ऐसा करते हैं कि साइज ऑफ सीपी लिखा है मैंने, ठीक है। तो इसको मैं सबसे ऊपर ले आता हूँ, तो इसलिए ईजी रहेगा आपको पहला आउटपुट समझने में। ध्यान, ध्यान दीजिएगा, पहला आउटपुट है। जब आप कैरेक्टर पॉइंटर डालते हैं तो रियली में ये बताता है कि कैरेक्टर पॉइंटर के लिए कितना memory, तो एक एड्रेस को स्टोर करने के लिए कितना memory चाहिए होगा। तो कैरेक्टर पॉइंटर डाल सकते हैं या सीपी डाल सकते हैं। सीपी भी क्या है, एक वेरिएबल है। कौन सा वेरिएबल है, कैरेक्टर पॉइंटर है। स्टार सीपी पॉइंटर नहीं है, स्टार सीपी अगर पॉइंटर में आप जानते हैं तो इसका मतलब होता है कि स्टार सीपी, तो आप जो जो सीपी जो पॉइंटर है जिस लोकेशन में जा रहा है उस लोकेशन में जाइए, उस जगह जाइए और वहाँ पे कितना मेमोरी एलोकेटेड है, तो इसको बोलते हैं इनडायरेक्शन। तो एक बार आप जंप करेंगे वहाँ पर और वहाँ पे कितना मेमोरी एलोकेटेड है उसके बारे में। तो ये तो सीपी क्या है, एक पॉइंटर टू अ कैरेक्टर है, तो स्टार सीपी मतलब वहाँ जंप कर गए तो वहाँ तो खाली कैरेक्टर ही है, तो एक बाइट है, तो इसका आंसर एक बाइट होगा, तो ये वाला एक बाइट होगा। और ये 64 बिट प्लेटफॉर्म है तो कैरेक्टर पॉइंटर, पॉइंटर होता है एक एड्रेस स्टोर करता है। जो पॉइंटर होता है चाहे वो कैरेक्टर पॉइंटर हो, चाहे इंटीजर हो, लॉन्ग हो या कुछ भी हो, पॉइंटर है। पॉइंटर एड्रेस स्टोर करेगा। 64 बिट सिस्टम है तो वो 8 बाइट यूज़ करता है पॉइंटर के लिए, चाहे वो कैरेक्टर पॉइंटर हो, चाहे लॉन्ग पॉइंटर हो, चाहे स्ट्रक्चर पॉइंटर हो, चाहे यूनियन पॉइंटर हो, पॉइंटर बस पॉइंटर होता है और फिक्स्ड उसका 8 बाइट हो अगर 64 बिट सिस्टम है तो। तो ये आपके लिए 8 हो जाएगा पहला वाला। ये स्टार सी पी है तो 1 बाइट रहेगा, और ये सी पी है मतलब रियली में पॉइंटर, तो ये भी eight. So one com eight comma one comma eight, तो तीन आंसर आएंगे। तीन, मैंने तीन लिखे ना, तीन प्रिंट एफ है, तीन, तीन है मेरे इसमें देखिए। सो ये 8 आएगा, ये 1 आएगा और ये फिर से 8 आएगा, ठीक है। तो इसको कंपाइल करते हैं और देखते हैं कि क्या आ रहा है। पहला वाला अपना है तो कंपाइलेशन मैंने नहीं किया था, ठीक है, तो मैं कंपाइल कर देता हूँ पहले ठीक से। हाँ, ये हो गया कंपाइल, और अब इसको एट आउट कर, ओ मैंने सेव नहीं किया है, देखिए मिस्टेक हो रहा है। ये वाला तो ऑलरेडी कमेंटेड आउट है लाइन में, देखिए, ठीक है। तो इसको हम अभी अब कमेंट लाइन हटा दिया, अब कंपाइल कर रहे हैं और फिर एक बार क्लियर कर देते हैं, फिर से इसको कंपाइल करते हैं, ठीक है। ये रियली में कंपाइल हुआ, अब इसका आउटपुट देखिएगा। तो साइज ऑफ सीपी जो पॉइंटर है वो eight comma one comma eight आ गया, तो आपको समझ में आ गया, ठीक है। तो जो 1 है इसीलिए आया क्योंकि वो पॉइंटर वहाँ जंप करेगा, वहाँ पे कितना स्पेस है वो ध्यान देना है, तो वहाँ पे तो खाली कैरेक्टर है तो 1 बाइट हो गया। उसी तरह से आप शॉर्ट वाला देखिएगा, ये जो नेक्स्ट लाइन है ये शॉर्ट के लिए मैंने बनाया था, ठीक है। तो इसको भी ऊपर ले आते हैं, साथ साथ रहेंगे पॉइंटर वाले, ठीक है। तो शॉर्ट में क्या हुआ, ये पॉइंटर है तो ये तो 8 ही रहा, और ये स्टार एसपी कर दिया मैंने। एसपी क्या है, एक पॉइंटर है। स्टार एसपी मतलब वो शॉर्ट वाले मेमोरी लोकेशन में जंप करेगा, वहाँ पे खाली 2 बाइट है शॉर्ट के लिए, तो वहाँ 2 रहेगा और ये ऑटोमेटिकली 8 रहेगा, 8 2 8 है ना। तो इसको देखते हैं क्या आएगा आंसर। तो इसको सेव किया है मैंने, सॉरी इसको सेव कर दिया और फिर अब हम कंपाइल कर देते हैं। तो आप देखिएगा ये हो गया एसपी का 8 2 8। सो इसी तरह से हमको समझना है, लाइन बाय लाइन समझना है, क्योंकि मैंने कोड कर दिया तो आपके लिए बड़ा आसान हो जाता है इसको समझना, ठीक है। लेकिन आप खुद से कोडिंग करें इसको, क्योंकि करेंगे तो आपको काफ़ी कोडिंग समझ में आएगा, उसके बाद उसका रन टाइम आउटपुट समझ में आएगा, ठीक है। अब हम जाते हैं थोड़ा इंटरेस्टिंग है ये। साइज ऑफ वीपी, वीपी मतलब क्या था अपना, वाइड पॉइंटर था, है ना। तो वाइड पॉइंटर या साइज ऑफ वीपी, सो दोनों ही सेम रहेगा। पॉइंटर पॉइंटर है, वाइड और पॉइंटर मतलब कोई ऐसे एड्रेस को स्टोर करेगा जो वाइड है, तो कोई वाइड हुआ तो किसी भी अननोन डेटा टाइप का जो एड्रेस होता है उसको अपन वाइड पॉइंटर बोल सकते हैं, ठीक है। चाहे वो वाइड पॉइंटर हो चाहे वीपी हो। वीपी क्या है, वीपी आप देखेंगे तो वो तो वाइड पॉइंटर ही है, तो आप या तो वाइड पॉइंटर लीजिए या वीपी लीजिए, तो ये भी फाइनली आठ ही आएगा, एट, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, आखिरी वाला आउटपुट होगा, ध्यान दीजिएगा, सबसे लास्ट वाला आउटपुट जब कंपाइल करते हैं ना तो लास्ट लाइन, तो आप देखिए लास्ट लाइन देखिएगा, size of VP eight comma eight, pointer pointer होता है, दैट्स इट, उतना ही है, ठीक है। अब लास्ट वाला एक और मैं अनकमेंट करूंगा, ये जो था मैंने कमेंट किया था ना, तो इसको हटा देते हैं, अनकमेंट कर देते हैं। तो ये वाइड एक वेरिएबल वी डिक्लेयर कर रहे हैं और स्टार वीपी कर रहे हैं, तो वाइड पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो इसको मैं अगर डिक्लेयर करता हूँ और यहाँ पे प्रिंट करने की कोशिश करता हूँ साइज ऑफ वी, ठीक है, तो ये तो थोड़ा बाद में करेंगे, पहले इसको कंपाइल तो करने दीजिए, ठीक है। तो कंपाइल करता हूँ मैं इसको, तो अब ध्यान दीजिएगा कि कुछ इश्यू आता है कि नहीं आता है, क्योंकि वी एक वाइड वेरिएबल है, तो सी, C Language का रूल होता है कि आप कोई भी वेरिएबल को वाइड नहीं बोल सकते, वो रॉन्ग है, सिंटैक्स रॉन्ग है। तो v as a void declare किया वो रॉन्ग हो जाएगा। लेकिन अगर आप वीपी डिक्लेयर करते हैं तो वो करेक्ट है, वो वाइड के लिए पॉइंटर है, वो पॉइंटर टू अ वाइड। तो कई बार प्रोग्रामिंग सिचुएशन में आपको मालूम है कि हमको ये नहीं आइडिया रहता है कि वो मेमोरी किसके लिए यूज़ करते हैं, तो उसको हम वाइड पॉइंटर बोलते हैं, ठीक है। मैं इसका एक, एक और बहुत अच्छा एग्जांपल दूंगा, वाइड पॉइंटर का एग्जांपल दूंगा दो मिनट में। तो पहले इसको कंपाइल करते हैं और रन करेंगे। तो ये कंपाइल किए तो ये बोल रहा है कि एरर है, ये कंपाइलर बोल रहा है एरर है, वेरिएबल और field V is declared void, तो ये संभव ही नहीं है। तो बिल्कुल सही है, संभव नहीं है। तो आप ऐसा कभी कोडिंग नहीं कर सकते कि एक वाइड वी बनाए हो और कर लोगे, नहीं, वेरिएबल कभी वाइड नहीं डिक्लेयर कर सकते, पॉइंटर डिक्लेयर कर सकते हैं, मैंने किया था यहाँ नीचे वाले लाइन में भी, ठीक है। तो वो तो ऑलरेडी किया था आपने, इसका साइज भी देख लिया पॉइंटर का। तो क्या हम साइज वाइड का साइज बना सकते हैं? तो मैंने यहाँ लिखा है साइज ऑफ वाइड, वी नहीं लिखा है क्योंकि ये तो अलाउ नहीं कर रहा, लेकिन साइज ऑफ वाइड डालेंगे क्या? चलिए देखते हैं लास्ट में क्या आंसर देता है, ठीक है। इस आंसर को देख के आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा, ठीक है। तो इसको मैं कंपाइल करूंगा अभी और ए डॉट आउट डालता हूँ, तो आप देखेंगे कि लास्ट में साइज ऑफ जो वी है वो वन आ रहा है, और मैंने थोड़ी देर पहले कहा था कि वाइड का कोई साइज नहीं होता, ठीक है। तो आप बोलेंगे आपने तो सर रॉन्ग कहा था। देखिए ये हमारे अंडरस्टैंडिंग का फेयर है, समझने का फेयर होता है, ठीक है। कायदे से कोई भी वेरिएबल आप डिक्लेयर नहीं कर सकते वाइड के लिए, वाइड मतलब कुछ नहीं होता, तो साइज एक्चुअली जीरो होना चाहिए। अब सी कंपाइलर जो है जब इम्प्लीमेंट कर रहा है size of a void data type, कोई डेटा टाइप है उसको वाइड बोल रहे हैं हम लोग, ठीक है, तो बाय डिफ़ॉल्ट वो खाली वन डाल दे रहा है। क्या उसका कोई मीनिंग है? मीनिंग एक्चुअली कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये वन एज आंसर दे रहा है, तो अगर आप कुछ आंसर जानना चाहते हैं तो वन दे रहा है, बट अगर कॉमन सेंस ये बोलता है कि वाइड का कोई साइज नहीं होता, तो ये आपके बस समझने का फेर है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है।
अब ये तो हो गया, तो चलिए इसको छोड़ करके लास्ट वाला देते हैं। उसके पहले मैंने आपको कहा था कि मैं वॉइड पॉइंटर, अब बोलेंगे सर वॉइड पॉइंटर कहाँ यूज़ करते हैं, तो मैंने कहा था कि उसका एग्जांपल दूंगा, ठीक है। तो एक एग्जांपल देता हूँ। आपने बहुत बहुत सारे लोगों ने मेलॉक मेमोरी एलोकेटर यूज़ किया होगा C programming में। मेलॉक बहुत पॉपुलर है, तो हम मैन पेज करते हैं मेलॉक का, ठीक है। तो आपको खाली मेलॉक के बारे में नहीं बताएंगे, आपको चूंकि ये क्लास डेटा टाइप के बारे में है और स्पेशली क्या हो सकता है, ठीक है, तो डेटा टाइप के बारे में फोकस रहेगा और ये पॉइंटर है, वॉइड पॉइंटर के बारे में फोकस है, तो उसके बारे में आपको बताऊंगा, ठीक है। अब बहुत ध्यान से देखिएगा, मेलॉक लाइब्रेरी कॉल हो गया, ये क्या रिटर्न कर रहा है, ये रिटर्न कर रहा है वॉइड पॉइंटर, है ना। तो जितने मेलॉक सीरीज ऑफ कॉल होते हैं आपके, चाहे मेलॉक हो, चाहे कैलॉक हो या रीअलॉक हो, ये जितने कॉल हैं सारे के सारे वॉइड पॉइंटर। क्यों? क्योंकि अगर आप मेमोरी एलोकेटर से मेमोरी लेते हैं तो हमको थोड़ी ना मालूम रहता, जो मेमोरी एलोकेटर को थोड़ी ना मालूम रहता है कि वो आप इंटीजर के लिए यूज़ करेंगे कि कैरेक्टर के लिए यूज़ करेंगे उस मेमोरी को। तो जब जिस पर्सन ने, जिस आदमी ने मेलॉक मेमोरी एलोकेटर का फंक्शन डिफाइन किया, लिखा है, उसको तो कुछ चाहिए ना, तो वो तो बोलेगा ठीक है मैं एक आपको मेमोरी दे दे रहा हूँ, या भी पॉइंट करेगा वॉइड को, मतलब उसको खुद नहीं मालूम। तो ये एक जायज़ यूज़ केस है, void pointer hundred percent perfect use case है, आप आराम से उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहीं पे मैं स्टॉप करूँगा क्योंकि क्लास में जो फोकस है वो वाइट पॉइंटर के बारे में नहीं, वाइट पॉइंटर के बारे में, मेलॉक के बारे में नहीं है, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के ये देखेंगे कि नेक्स्ट क्या करें। तो एक और जो हमारा बचा रह गया है वो है प्रिंटफ। क्या size of hundred, size of hundred का क्या मतलब है, या एफ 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 एफ, ये हमने आठ बार लिखा है एफ एफ को, एफ को, और ये हमने दस बार लिखा है, ठीक है। तो ये क्या मतलब होता है, साइज ऑफ हंड्रेड क्या हुआ, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है हंड्रेड क्या है। तो जो C Language होता है, अगर कोई आप इंटीजर वैल्यू लगाते हैं, ये सब इंटीजर कॉन्स्टेंट्स है ना, इंटीजर्स हैं, कोई भी इंटीजर वो हार्ड कोड कर देते हैं, मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू, तो C Language बोलता है मेरे लिए इंटीजर है, तो इसको वो साइज ऑफ इंटीजर मानेगा, और इंटीजर का साइज फोर होता है, चार, ठीक है। तो इसको हम देखते हैं कि क्या आ रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको अलग आंसर दिखाई देगा, लेकिन मैं उसको समझाऊंगा कि क्यों कुछ कुछ में अलग आंसर आ रहा है। तो इसको पहले कंपाइल कर लेते हैं। लास्ट लाइन पे ध्यान दीजिएगा आप कंपाइलेशन के बाद, ठीक है। आप लास्ट लाइन पे ध्यान देंगे। सो जो लास्ट लाइन है वो बोल रहा है फोर फोर एट, सो चार चार और आठ है, ठीक है। तो पहला वाला तो चार हंड्रेड है, साइज ऑफ इंटीजर हंड्रेड, तो इंटीजर हो गया, मतलब चार हो गया, ये सही है। तो कंपाइलर बोलेगा ये इंटीजर है तो मेरे को फोर बाइट चाहिए इसको स्टोर करने के लिए। दूसरा वाला एफ एफ है, एफ कितनी बार है, आठ बार है, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे आठ बार जो मैं कह रहा हूँ, अगर वो आठ बार कह रहा हूँ मैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि आप जनरली एक बाइट में एफ एफ, दो ठोक एफ एफ यूज करें, क्योंकि टू फिफ्टी फाइव होता है अगर वो अनसाइंड है, फिर एफ एफ सारे वन वन, ठीक है। तो आप देखेंगे कि ये जो एफ एफ है दो एफ एफ को एक बाइट में स्टोर करते हैं तो चार को हम चार बाइट में स्टोर करेंगे, ठीक है। एफ एफ भी क्या है, कांस्टेंट है, कोई न्यूमेरिकल वैल्यू, तो कंपाइलर बोलेगा ये तो इंटीजर है, तो इसका वैल्यू वो फोर रिटर्न कर देगा। लेकिन आप जो नेक्स्ट वाला देखेंगे, ये तो दस बार दस टेन टाइम्स लिखा है मैंने, ठीक है, तो ये एफ एफ मतलब पाँच ठोक एफ एफ हो गया। सो कंपाइलर बोलेगा अरे ये तो इंटीजर में फिट नहीं होगा, अगर इंटीजर में फिट नहीं होगा तो किसमें फिट होगा, तो इसको फिट करने के लिए बोलेगा नहीं मेरे को तो हायर डेटा टाइप चाहिए। हायर डेटा टाइप इंटीजर के बाद लॉन्ग आता है और लॉन्ग होता है एट bytes. ये पाँच फाइव bytes नहीं होगा, इसको पाँच मत सोचिए क्योंकि पाँच कोई डेटा टाइप नहीं होता है, ठीक है। तो कंपाइलर जंप करके बोलेगा जो अगर आप न्यूमेरिकल वैल्यू लिख रहे हैं जो इंटीजर से ज़्यादा है तो मेरे को नेक्स्ट हायर डिनोमिनेशन चाहिए, नेक्स्ट हायर हायर वाला चाहिए, और वो हायर हुआ लॉन्ग। 64 बिट प्लेटफॉर्म में लॉन्ग मतलब एट bytes है ना, तो आप देखेंगे एट bytes है, तो इसीलिए आपको जो आउटपुट आया था ये एट आया था, ठीक है। तो इस तरह से मैं मैं आशा करता हूँ कि जो मैं आपको इतना सारा कोड करके दिखा रहा हूँ वो आपको समझ में आया होगा। थोड़े बहुत डाउट हो सकते हैं तो आप डेफिनेटली इसको कोडिंग कीजिएगा, खुद से कीजिएगा तो आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे। सो ये बात हुई अभी खाली सिक्सटी फोर बिट प्लेटफॉर्म या सिक्सटी फोर बिट सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। अब एक आता है आपका लॉन्ग लॉन्ग डेटा टाइप, मैंने कहा था लॉन्ग लॉन्ग, ठीक है, तो मैंने लॉन्ग लॉन्ग यहाँ पे लिखा है लेकिन उसको डिफाइन नहीं किया। एल एल जो होता है, एल एल है, लॉन्ग लॉन्ग एल एल, ठीक है। तो एक लॉन्ग लॉन्ग एल एल भी लिख देते हैं हम लोग। तो लास्ट वाला लाइन पे ध्यान देंगे, तो एक प्रिंटफ लिख रहा हूँ मैं, ऐसा करता हूँ इसको यहीं से ले लेता हूँ, ठीक है, कहीं से भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसको हम तो साइज ऑफ मैं एल एल कर दे रहा हूँ, लॉन्ग लॉन्ग जो होता है percentage L U percentage L U, ठीक है। तो इसको हम लॉन्ग लॉन्ग भी लिख सकते हैं, अगर वेरिएबल आपका एल एल है है ना, तो वो भी लिख सकते हैं। इसको मैं कंपाइल करूंगा, लास्ट लाइन पे ध्यान दीजिएगा। तो ये दोनों केस में आठ और आठ आ रहा है, क्योंकि 64 बिट प्लेटफॉर्म में लॉन्ग भी आठ होता है तो लॉन्ग लॉन्ग की कोई दरकार नहीं है, ठीक है, तो वो हमेशा आठ ही रहेगा। अब लॉन्ग लॉन्ग क्या है, क्यों चाहिए ये लॉन्ग लॉन्ग? कंप्यूटर साइंस में जब प्रोग्रामिंग किया था हमने, जब बहुत साल पहले की बात है मतलब, ठीक है, तो जब कंप्यूटिंग में कंप्यूटिंग टाइम था, जब उस समय 32 बिट प्लेटफॉर्म बहुत पॉपुलर थे। 64 बिट प्लेटफॉर्म अभी कुछ पाँच छः या आठ दस सालों से आए हैं, लेकिन उसके पहले सब 32 बिट प्रोसेसर्स थे, प्लेटफॉर्म थे। उस समय जो लॉन्ग भी फोर बाइट ही रहता था। लेकिन अब अगर हमारे पास फोर बाइट है मतलब हम खाली फोर गीगाबाइट ऑफ डेटा को फोर गीगाबाइट ऑफ डेटा या फोर गीगाबाइट एड्रेसिंग कर सकते हैं, तो काफ़ी छोटा होता है। अगर आपके पास हार्ड डिस्क टेराबाइट्स में है या आपको टेराबाइट्स में डील करना है कंप्यूटेशन को, तो उस समय कोई फंडामेंटल डेटा टाइप नहीं था। सो लॉन्ग लॉन्ग को बनाया गया है उसी पर्पज़ के लिए कि अगर आपका 32 बिट प्लेटफॉर्म है और आपको, चूँकि लॉन्ग तो फोर बाइट है, आपको उससे बड़ा चाहिए डेटा टाइप, तो लॉन्ग लॉन्ग किया गया जो उसके डबल के बराबर था, मतलब फोर प्लस फोर एट, तो एट bytes. So eight bytes को एक फंडामेंटल यूनिट बनाया गया क्योंकि बहुत सारे प्रोग्रामिंग सिचुएशंस में, जैसे मैंने कहा आपको टेराबाइट ऑफ डेटाबेसेस हैं, टेराबाइट्स, पेटाबाइट्स, उस समय आपको स्टोर करना है, कंप्यूट करना है, कैलकुलेट करना है, तो फोर बाइट्स काम नहीं करता, आपको एट बाइट्स चाहिए फंडामेंटली। सो लॉन्ग लॉन्ग उसके लिए बनाया गया था, ठीक है। तो लेकिन जब 64 बिट प्लेटफॉर्म में आ गए तो लॉन्ग ऑटोमेटिकली 8 bytes हो गया, तो लॉन्ग और लॉन्ग लॉन्ग दोनों सेम हो जाता है 64 bytes 64 bit platform में। अगर हमारे पास एक सिस्टम है, जैसे ये वाला सिस्टम मैंने बताया था आपको यूनेम माइनस ए, ठीक है, तो ये 32 बिट प्लेटफॉर्म है, ठीक है। 32 बिट प्लेटफॉर्म में आप जब इसको रन करेंगे तो मैंने ये वाला कोड ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो ये ये आपको ध्यान देना है कि ये जो है आपका 32 बिट है। तो यहाँ पे character character pointer, short short pointer, integer integer pointer, long long pointer और लॉन्ग लॉन्ग। तो यहाँ पे पॉइंटर भी फोर bytes होता है, लेकिन लॉन्ग लॉन्ग आपका एट बाइट होगा, ध्यान दीजिएगा। मैं इसको रन कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये स्पेशल सिचुएशन हो जाएगा क्योंकि थोड़ा ओल्ड सिस्टम हुआ। इसको कंपाइल करके रन करेंगे तो देखिए सारे पॉइंटर्स भी आपको, ये पॉइंटर भी फोर बाइट दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। इंटीजर भी फोर बाइट है, लॉन्ग भी फोर बाइट है, पॉइंटर भी फोर बाइट है, लेकिन लॉन्ग लॉन्ग एट बाइट है। तो जनरली जो डेटा टाइप का एलोकेशंस होता है, जो primitive data types हैं या उसके बाद स्ट्रक्चर्स यूजर डिफाइंड है, वो सब डिपेंड करता है आपका कंप्यूटर का आर्किटेक्चर क्या है, थर्टी टू बिट सिस्टम है कि सिक्सटी फोर बिट सिस्टम, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि प्रोग्रामिंग के फील्ड में हमें क्यों दरकार होती है डेटा टाइप्स के साइज को जानने की, कितना कंपाइलर एलोकेट करता है, कैसे करता है, और इसको मैंने आपको मतलब फंडामेंटली सब बताने की कोशिश की है। लो लेवल प्रोग्रामिंग करेंगे, सिस्टम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करेंगे तो इसकी दरकार रहती है। तो आज के क्लास में इतना ही, आपसे दूसरे वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। धन्यवाद।
वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। हमने इंपॉर्टेंट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में डाल दिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से लाइक कीजिए। हम हर हफ्ते एक वीडियो रिलीज़ करेंगे, इसलिए आप Sanfoundry चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिए।